पुलिस अधिक्षक यमना प्रसाद वा अपर पुलिस अधिक्षक आलोग कुमार जैसवाल एवं पुलिस चेट्प्राधिकारी अशोग कुमार जैसवाल के निर्देशन ने चंदोसी कोत वाली पुलिस को उस वक्त बड़ी सखलता हाथ लगी जब मुकबिर की सूचना पर मौलागर की पुलिया से चोरी की बाइक तथा एक अवैद हतियार के साथ एक शातिर अपराधी को गिरफतार किया जिसकी निशान देही पर चोरी की चार बाइ की जिसके बाद पुलिस शातिर अपराधी परवेज निवासी अजीम दंज के विरुद कानूनी कारवाही कर उसे जेल भेजने की तयारी कर रही है इस विशह में पुलिस चेत्राधिकारी अशोक कुमार सिंग ने बताया कि मुकबिर की सूचना पर मौलागर की पुलिया से एक बाइक चोर को चोरी की पांच बाइक तथा अवैद तमंचे के साथ गिरप्तार किया गया जिसे वेद्यानिक कारवाही कर जेल भीजा जाएगा चंदोशी में जो कुलासा हुआ है मोटर बाइक का इस चंदोशी की फोर्स अपने जूटी में गस्त में थी सूचना मिली से चोको की एक आदमी मोटसाज जो आसमानी रंग का शूट पहने है एक मोटसाइगल के साथ खड़ा इस सूचना पर चंदोशी एस चोपन आज यह सुबह करीब सवाच्छे वजे की बात है जब इसको पकड़ के लाए गया तो इसके पूस्ताज करने पर इससे पांच और मोटसाइकलें बरामद हुई है और जिनका रंग अलग अलग है अब इनको नंबर अलग अलग प्रेट से किसी दूसे जी ले के भी हैं इसम खिलाब अन्वीधिक कारवाई की जाए जाए इसका विवने थानों में पूल 14 अपराधिक इतियास है इसके उपर 14 मुकदमे दर्ज है एक बारा बोर का कट्टा इसके पास मिला और एक नंबर फिलेट इसके पास से बरामद हुई है